हेलो दोस्तों, आप सभी का आपके अपने channel Doorstep Education Point पर हार्दिक स्वागत है। उम्मीद है आप सब लोग अच्छे होंगे। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। आने वाले वीडियोस को मिस ना करने के लिए बेल आइकन भी प्रेस कर लें। अगर दोस्तों आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगती है तो आप इसको अपने दोस्तों के साथ भी ज़रूर से शेयर कर लें ताकि हमें थोड़ा बहुत मोटिवेशन मिले। और सेशन एंड होने के बाद आप कमेंट ज़रूर से करा करें कि आपको ये जो सेशन है वो कैसा लगा। तो दोस्तों आज का हमारा जो लेक्चर है वो टेंथ लेक्चर है, मतलब कि इसमें हम कुछ क्वेश्चन डिस्कस करेंगे जो कि आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। चाहे आप CTET दें, चाहे आप कोई भी स्टेट टेट जैसे कि UP TET, PS TET, MP TET, Assam TET, यहाँ पर जितने भी स्टेट के टेट होते हैं ये आपके सभी में बहुत ही ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज के हमारे फर्स्ट क्वेश्चन से। तो आपको थोड़ी बहुत यहाँ पर प्रॉब्लम आएगी यहाँ पर जो भी क्वेश्चन है उनको देखने में, बट मैं भी फिर भी आपको यहाँ पर जो क्वेश्चन है उसको थोड़ा सा लाउडली बोलता हुआ चलूँगा ताकि आपको जो भी यहाँ पर प्रश्न होंगे वो आपको अच्छे ढंग से सुनाई दे पाएँ। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं आज के हमारे फर्स्ट क्वेश्चन से। अकॉर्डिंग टू प्याजे, which one of the following factor play an important role in influencing development. अब इसको हम एक बार हिंदी में पढ़ लेते हैं कि प्याजे के अनुसार विकास को प्रभावित करने में निम्नलिखित कारकों में से किसकी भूमिका महत्वपूर्ण होती है। आपको ये बताना है कि प्याजे नाम के जो भी साइकोलॉजिस्ट हुए हैं, आपको याद है कि नहीं याद है कि जो इन्होंने बताया हुआ है चार स्टेजेस हैं बच्चों की, वो अभी चलो इस क्वेश्चन में तो नहीं है, मैं आपको वैसे बता देता हूँ कि इन्होंने जो डेवलपमेंट एजेस हैं बच्चों की उसको चार भागों में बांटा हुआ है। ठीक है ना, तो उसको हम क्या कहते हैं, जो उसकी फर्स्ट एज है उसको हम कहते हैं सेंसरी मोटर, दूसरी एज है उसको हम क्या कहते हैं, उसको हम कहते हैं प्री ऑपरेशनल, जो तीसरी एज है उसको हम कहते हैं कंक्रीट ऑपरेशनल, जो चौथी उनकी जो एज है उसको हम कहते हैं, क्या कहते हैं उनको, उनको हम फॉर्मल ऑपरेशनल कहते हैं। ठीक है ना, तो ये जो फर्स्ट ऑप्शन है, तो यहाँ पर देखते हैं हम कि जो प्याजे के अनुसार भी जो भी बच्चा है या फिर विकास के लिए, ठीक है ना, रोल ऑफ इन्फ्लुएंसिंग डेवलपमेंट, तो कौन सा जो फैक्टर है वो बहुत ही ज़्यादा प्ले करता है। क्या वो लैंग्वेज है, क्या वो रेनफोर्समेंट है, या फिर एक्सपीरियंस विद फिजिकल वर्ल्ड, या फिर इमिटेशन की भाषा, पूर्ण बलन, या फिर भौतिक विश्व के साथ अनुभव, या फिर अनुकरण। तो अगर आपको थोड़ा बहुत याद हो तो जो प्याजे हैं वो क्या बात बताते हैं कि जो भी बच्चा होगा और या फिर और भी कुछ जो साइकोलॉजिस्ट आपको देखने को मिलते हैं वो ज़्यादातर एक्टिव पार्टिसिपेशन ऑफ बच्चे की, ठीक है ना, कि जो भी बच्चा है उसकी एक्टिव पार्टिसिपेशन पर बहुत ज़्यादा जोर देते हैं। तो उस क्वेश्चन के हिसाब से अगर आप थोड़ा सा ध्यान देंगे तो experience with the physical world, मतलब ये कि जो बच्चा होगा वो वहाँ पर जो फिजिकल वर्ल्ड है हमारा, जो रियल लाइफ है, उसके साथ वो अनुभव करके जो भी चीज़ें हैं वो उनको अच्छे ढंग से यहाँ पर जो उसका विकास है वो होगा। तो इस तरह से जो ऑप्शन नंबर थ्री है वो इसका बिल्कुल ही सही आंसर है। तो हम इसको ज़्यादा डिटेल में जाएंगे नहीं, ऑप्शन नंबर थ्री जो हमारा है वो यहाँ पर बिल्कुल ही सही आंसर है। ठीक है ना, तो आपको ये क्वेश्चन समझ जरूर से आ गया होगा। तो हमारा जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर थ्री। तो इमिटेशन की बात ये नहीं करते, रेनफोर्समेंट की बात भी नहीं करते, मतलब बातें करते हैं बट वो ज़्यादा किस बात पर वो जोर देते हैं कि प्याजे के अनुसार भौतिक विश्व के अनुभव के साथ ही जो बच्चा होगा उसकी भूमिका जो है वो ज़्यादा भी मैटर करती है, जो फैक्टर है। अब हम चलते हैं आज के अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर, तो इसको भी देख लेते हैं। तो ये हमारा आज का सेकंड क्वेश्चन है, इसमें क्या बताया हुआ है, the cognitive ability that comes in a pre operational period. तो मैंने अभी आपको बताया ना कि जो पियाजे की जो थ्योरी है, तो यहाँ पर ये पियाजे की थ्योरी की ही बात हो रही है। हालांकि यहाँ पर पियाजे कहीं लिखा नहीं हुआ, बस आपको ये समझ लेना है कि जो भी कॉग्निटिव डेवलपमेंट की जो थ्योरी है, पूर्व पूर्व संक्रियात्मक काल में आने वाली संज्ञानात्मक योग्यता है, तो आपको ये बताना है इसमें से कौन सा ऑप्शन सही होगा। तो एबिलिटी टू अब्स्ट्रैक्ट थिंकिंग, तो हम ऐसा नहीं है कि सिर्फ एक ऑप्शन को ही देखेंगे, बाकी के जो ऑप्शन का यहाँ पर जो आंसर होगा उसको भी हम डिस्कस करेंगे। तो एबिलिटी फॉर अब्स्ट्रैक्ट थिंकिंग, तो क्या इसका ये आंसर होगा या फिर इसको हिंदी में अमूर्त चिंतन की योग्यता, हाइपोथेटिकल डिडक्टिव थिंकिंग, अभिकल्पनात्मक निष्क्रिय चिंतन, या फिर ability to ability of goal directed behaviour की लक्ष्य उद्देशित व्यवहार की योग्यता, या फिर ability to take other perspective की दूसरे के दृष्टिकोण के समझने की योग्यता। तो आपको ये बताना है इसमें से सही आंसर कौन सा होगा। तो क्या ये एबिलिटी फॉर अब्स्ट्रैक्ट थिंकिंग है? तो अगर आप इसकी बात करें, ठीक है ना, तो अगर आप देखेंगे कि जो दूसरे के या फिर जो अब्स्ट्रैक्ट थिंकिंग होती है, ठीक है ना, तो वो आपको ज़्यादातर फॉर्मल ऑपरेशनल एज में ही आपको ये देखने को मिलती है ना, जो भी थिंकिंग है, मतलब ये चौथी स्टेज में आपका डेवलप होता है, फर्स्ट तो फिर होगा नहीं। अगर हम यहाँ पर दूसरे की बात करें तो दूसरा भी जो होता है वो आपको इसी एज में देखने को मिलता है, ठीक है ना। मतलब ये कि जो भी आपका प्री ऑपरेशनल पीरियड है वो आपको इसी एज में ही देखने को मिलता है, ठीक है ना। कौन सा, जो हाइपोथेटिकल डिडक्टिव रीजनिंग है। अगर हम यहाँ पर बात करें ability of goal directed behaviour, तो क्या इसका ये आंसर हो सकता है कि ability to goal directed behaviour की लक्ष्य उद्देश्य जो भी आपका बिहेवियर है, क्या इसका ये आंसर हो सकता है? या फिर जो फोर्थ ऑप्शन है ability to take others perspective कि दूसरे से दृष्टिकोण को समझने की योग्यता रखना, तो आपको ये बताना है। तो अगर हम बात करें सही आंसर की, तो उसका जो सही आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर, ठीक है ना। ऑप्शन नंबर फोर क्यों होगा, तो यहाँ पर जो प्री ऑपरेशनल एज है जो कि सेंसरी मोटर स्टेज के बाद आता है, तो ये उसी में इसका जो सही आंसर हो जाएगा ability to take other perspective, तो इसका ये बिल्कुल ही सही आंसर है। अब हम चल, अगर हम यहाँ पर बाकी के ऑप्शन नंबर थ्री की बात करें तो ये आपको सेंसरी मोटर में देखने को मिलता है, ठीक है ना। Goal directed behaviour, hypothetical deductive reasoning, ये आपको फॉर्मल ऑपरेशनल में देखने को मिलता है, ठीक है ना। तो ये हमारा एक क्वेश्चन था। अब हम चलते हैं आज के हमारे थर्ड क्वेश्चन पर, तो इसको भी देख लेते हैं। ये हमारा आज का थर्ड क्वेश्चन है। सबसे पहले हम इसको पढ़ने की कोशिश करते हैं कि which one of the following is a correctly matched pair. आपको ये बताना है कि इनमें से कौन सा जो ऑप्शन होगा वो करेक्टली मैच्ड पेयर है। आपको इसमें से सही उत्तर बताना है, आपने एक बार पढ़ना है इसको ध्यान से। Punishment and obedience, orientation, law law are not fixed but can be change for the good of society. जो पनिशमेंट एंड ओबीडियंस है, तो मैं आपको ये बता दूं कि ये मोरल डेवलपमेंट की ये थ्योरी है, ठीक है ना। तो यहाँ पर कोलबर्ग के द्वारा ये दी गई है। तो इसमें भी छः स्टेजेस हैं और आपको तीन लेवल देखने को मिलते हैं। तो उसके बारे में भी हम थोड़ा सा ज़रूर से डिस्कस कर लेंगे। सबसे पहले हम ऑप्शंस को देखते हैं कि हमारा जो सही आंसर होगा वो कौन सा होगा। तो अगर हम फर्स्ट ऑप्शन की बात करें तो क्या ये हो सकता है, इन्होंने पूछा क्या है कि जो करेक्टली मैच्ड पेयर है, तो क्या दंड देना और आज्ञा पालन अभिमन्य नियम नहीं है, किंतु समाज के हित में बदले जा सकते हैं। Option number two, social contract orientation, physical consequences of an action determine whether it is good और बैड, कि सामाजिक संविदा अभिविन्यास किसी कार्य के भौतिक परिणाम निर्धारित करते हैं कि वह अच्छा है या बुरा। Good boy and good girl orientation, one earns approval by being nice, अच्छा लड़का व अच्छी लड़की अभिविन्यास अच्छा बनकर कोई स्वीकृति प्राप्त करता है, या फिर लॉ एंड ऑर्डर ओरिएंटेशन। तो इसका जो सही आंसर होगा, सॉरी मैं एक बार इसको हिंदी में पढ़ देता हूँ। लॉ एंड ऑर्डर ओरिएंटेशन मतलब कि ethical principle and self chosen on the basis of value human right, कि नियम और यहाँ पर क्या लिखा हुआ है कि नियम और आदेश अभिविन्यास मानवाधिकारों के मूल्य के आधार पर नैतिक सिद्धांत के स्वयं चुने जाते हैं। तो आपको यहाँ पर सही आंसर है वो बताना है। सो, यहाँ पर अगर हम बात करें यहाँ का जो सही आंसर होगा वो कौन सा होगा, तो सबसे पहले हम समझेंगे कि इसमें से सही आंसर आपका कौन सा है और बाद में देखेंगे कि यहाँ पर और कौन-कौन सी यहाँ पर बातें बताई हुई हैं। तो यहाँ पर देखते हैं तो जो इसका सही आंसर है वो है good boy and good girl. तो यहाँ पर क्या होता है कि जो आपकी ये, जो आपको ये स्टेज देखने को मिलती है ये आपकी सेकंड लेवल की ये थर्ड स्टेज है, ठीक है ना। सेकंड लेवल में आपको ये जो थर्ड स्टेज है वो देखने को मिलती है। तो इसमें जो भी किया जाता है बच्चों के द्वारा, जो भी यहाँ पर बच्चे हैं, तो वो किस लिए किया जाता है कि one earns approval by being nice, कि आप काम करते हैं कोई भी अच्छा बनने के लिए दूसरों के निगाहों में, ठीक है ना। तो अगर हम बात करें यहाँ पर ये बिल्कुल ही सही ऑप्शन है। अगर हम यहाँ पर बाकी के जो हम बात करें कि यहाँ पर जो शुरू से जो स्टेजेस हैं, ठीक है ना, तो यहाँ पर अगर हम बात करें जो फर्स्ट स्टेज है, सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि जो कोल्सबर्ग की जो थ्योरी है उसको छः पार्ट्स में बांटा हुआ है, मतलब कि यहाँ पर आपको छः स्टेजेस देखने को मिलती हैं और यहाँ पर जो तीन लेवल हैं, तीन लेवल कौन-कौन से हैं, एक तो है यहाँ पर pre conventional stage, sorry pre conventional level है, ठीक है ना। और दूसरे की अगर हम बात करें तो यहाँ पर है वो कन्वेंशनल और लास्ट में है वो प्री पोस्ट कन्वेंशनल, सॉरी थोड़ा सा मिस्टेक हो गया, फर्स्ट है प्री, फिर बाद में आ जाएगा कन्वेंशनल और बाद में आ जाएगा पोस्ट कन्वेंशनल। तो अगर हम बात करें यहाँ पर प्री कन्वेंशनल की, तो आपको यहाँ पर दो लेवल देखने को, दो स्टेजेस देखने को मिलते हैं। एक तो है यहाँ पर पनिशमेंट एंड रिवॉर्ड, मतलब कि जो भी यहाँ पर बच्चा होगा, आपको मैं यहाँ पर थोड़ा सा बताते हुए चलता हूँ, जो फर्स्ट है तो इसमें जो भी बच्चा होगा वो काम कोई भी करेगा, ठीक है ना। तो मैंने आपको ऑलरेडी एक बार बताया भी था कि अगर मान लीजिए कि कोई यहाँ पर पर्सन है, ठीक है ना। तो यहाँ पर एक कहानी भी है, तो यहाँ पर बताया हुआ है कि एक पर्सन को ना दवाई की ज़रूरत होती है, उसकी मदर बीमार थी और एक यहाँ पर डॉक्टर था, वो प्राइस घटा ही नहीं रहा था जो मेडिकल स्टोर वाला था। तो उस पर्सन ने क्या किया, उस पर्सन ने ना चोरी कर ली उस दवाई की, क्योंकि उसकी मदर की ना बहुत ही ज़्यादा हालत गंभीर थी। तो उस पर्सन ने ना उस दवाई को चोरी कर लिया। अब भाई उनसे एक लड़के को पूछा गया कि बताओ भाई कि ये जो इन्होंने किया है वो सही है कि गलत है। तो उस लड़के ने क्या जवाब दिया, जो छोटा बच्चा था उसने कहा कि भाई चोरी करना तो पाप है। उसने मॉरलिटी के बारे में कोई नहीं सोचा, ठीक है ना। तो वो मेनली पनिशमेंट से डरता है, तो इसलिए वो ऐसा करता है। अगर हम यहाँ पर बात करें दूसरे स्टेज की, तो दूसरे स्टेज में क्या होता है कि पर्सनल इंटरेस्ट, कि पर्सनल इंटरेस्ट के लिए कि आपको यहाँ पर कोई चीज़ मिलेगी, है ना, तो सिर्फ आप अपने इंटरेस्ट के लिए जो भी वहाँ पर काम होगा वो करेंगे। अगर हम यहाँ पर बात करें यहाँ पर थर्ड, थर्ड स्टेज मतलब कि सेकंड लेवल के थर्ड स्टेज की, हर लेवल में यहाँ पर आपको दो स्टेजेस देखने को मिलती हैं। हमने यहाँ पर पहला देख लिया, दूसरा देख लिया। अब हम बात करें यहाँ पर थर्ड में, तो थर्ड में क्या होता है कि आप ये जो ये वाली जो आपको स्टेज दिखाई दे रही है ना, good boy and good girl वाली, तो इसमें जो भी काम किया जाता है वो अच्छा बनने के लिए किया जाता है। अगर अब आप दूसरे में देखेंगे तो वो क्या था कि आप कुछ लेना चाहते थे, ठीक है ना, इंटरेस्ट के लिए, अपने इंटरेस्ट के लिए, आ, मतलब कह सकते हैं आप एक हिसाब से कि भाई अपने सेल्फ सेल्फिशनेस के लिए। या फिर अगर हम बात करें तीसरे में, तीसरे स्टेज में क्या होता है, अच्छा बनने के लिए, दिखने के लिए। अगर हम यहाँ पर बात करें फोर्थ में, तो फोर्थ में क्या होता है कि आप कोई भी काम करते हैं, मतलब कि सोशल ऑर्डर फॉलो करने के लिए आपको कोई भी होता है वो काम करते हैं। तो आपने कोई भी यहाँ पर काम किया, आप सिर्फ क्या कह रहे हैं कि आपको ना ये जो भी कानून बना दिए गए हैं वो आपको वो फॉलो करना है। आप डर से नहीं, आप बस वैसे ही मानते हैं कि जो भी यहाँ पर कानून बनाया हुआ है उनको फॉलो करना पड़ेगा। अगर आप यहाँ पर फिफ्थ की बात करें तो ये क्या है, ये सोशल कॉन्ट्रैक्ट है। सोशल कॉन्ट्रैक्ट में यहाँ पर कौन सी बातें कही हुई हैं कि आपने यहाँ पर कोई भी काम किया, ठीक है ना, तो यहाँ पर आप मोरालिटी का ज़्यादा ध्यान रखेंगे। मान लीजिए कि आपको यहाँ पर कोई आपके साथ कोई गलत हो गया, ठीक है ना, तो आपका जो फ्रेंड होगा वो कहेगा कि यार अब ना हम उस आदमी को छोड़ेंगे नहीं, उसकी हम पिटाई करेंगे। आप, आपको ये, ये आपको भी पता है कि जो आप काम कर रहे हैं वो गलत है, ठीक है ना, आप गलत होने के बाद भी आप उसकी पिटाई करने की बात कर रहे हैं और आपको ये भी पता है कि हमारे साथ भी गलत हुआ है, तो आप मोरालिटी को ज़्यादा सपोर्ट कर रहे हैं, ठीक है ना, तो आपको ये फिफ्थ स्टेज में देखने को मिलता है। तो यहाँ पर अगर हम बात करें सिक्स्थ स्टेज में, तो सिक्स्थ स्टेज में क्या होता है कि आप थोड़ा सा यूनिवर्सली, यूनिवर्सल प्रिंसिपल की यहाँ पर बात कही जाती है कि यहाँ पर जो भी आप कोई काम करेंगे वो लॉन्ग टर्म में सभी कुछ बदलने की यहाँ पर बातें करते हैं, ठीक है ना। तो ये हमारा एक कह सकते हैं कंसेप्ट था जो कि आपके exam of point of view से बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहता है। अगर हम, अगर हम यहाँ पर बात करें, यहाँ पर फोर्थ जो हमारा क्वेश्चन है इसको हम पढ़ लेते हैं, the concept of private speech of children as propose by Vygotsky. तो यहाँ पर वाइगोट्स्की की बात कही जा रही है, तो यहाँ पर जो भी वाइगोट्स्की हैं बच्चों की व्यक्तिगत वाक्य की संकल्पना, तो यहाँ पर एक प्राइवेट स्पीच, इनके द्वारा तीन टाइप की स्पीच दी हुई है। सबसे पहले हम इसका आंसर देखेंगे, बाद में मैं आपको जो थ्री टाइप्स ऑफ स्पीच हैं मैं आपको वो बताऊंगा कि वो कौन-कौन सी यहाँ पर आपको स्पीच है वो देखने को मिलती हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ पर फोर्थ ऑप्शन का आंसर देखते हैं। तो जो प्राइवेट स्पीच का मतलब क्या होता है कि illustration, illustrate that children are egocentric. क्या बच्चे इगोसेंट्रिक हैं, मतलब कि स्पष्ट करती है कि बच्चे अहम केंद्रित होते हैं।
Shows that children are stupid and thus need guidance of adults, की प्रदर्शित करती है कि बच्चे बुद्धू होते हैं इसलिए उन्हें प्रौढ़ों के निर्देश की आवश्यकता होती है। Shows that children love themselves, कि वो अपने आप में क्या करते हैं, प्यार करते हैं, प्रदर्शित करती है कि बच्चे अपने आप से प्यार करते हैं। या फिर option number four, illustrate that children use speech to guide their own actions, की स्पष्ट करती है कि बच्चे अपने ही कार्यों के निर्देशन के लिए भाषा का उपयोग करते हैं। तो इसमें इसका सही आंसर क्या होगा? तो प्राइवेट स्पीच क्या होती है? प्राइवेट स्पीच जब बच्चा अपने खुद के गलतियों के लिए या फिर खुद को गाइड करने के लिए जो भी काम करता है ना, उसी को हम क्या कहते हैं, उसी को हम यहाँ पर प्राइवेट स्पीच कहते हैं। तो ऑप्शन नंबर अगर, अगर आप फोर्थ में देखेंगे तो इसमें यही बात तो लिखी हुई है ना कि जो भी illustration that children use private speech, जो भी यहाँ पर है प्राइवेट स्पीच आपके क्वेश्चन में लिखा हुआ है, use speech to guide their own actions, कि जो भी वो काम कर रहा है उसको कई बार आपने बच्चों को देखा नहीं है कि हाँ वो कहते हैं कि यार आज मेरा होमवर्क रहता है, मैं अब होमवर्क करूँगा, हाँ मेरा ये काम भी हो गया है। तो अक्सर आपने बच्चों को ये करते हुए सुना होगा, ठीक है ना। तो वो खुद को गाइड करने के लिए करते हैं कि यार मेरे से तो ये गलती हो गई है ना, तो ऐसा आपने जरूर से सुना होगा। अगर हम यहाँ पर बाकी की बात करें तो यहाँ पर जो और टाइप्स की यहाँ पर जो स्पीच दी हुई है उसके बारे में भी डिस्कस कर लेते हैं। तो यहाँ पर आपको एक पब्लिक स्पीच और यहाँ पर एक आप कह सकते हैं, सॉरी पब्लिक स्पीच नहीं, एक आपको सोशल स्पीच, ठीक है ना, सोशल स्पीच, प्राइवेट स्पीच और यहाँ पर एक इनर स्पीच आपको देखने को मिलती है। तो अगर हम यहाँ पर बात करें सोशल स्पीच की, तो यहाँ पर जो सोशल स्पीच है, ठीक है ना, तो इसमें क्या बात कही जाती है कि जो भी यहाँ पर आ, कोई भी जो बच्चा होता है जब वो किसी से बात करता है, ठीक है ना, आमतौर पर आपने देखा होगा, तो उसको हम सोशल स्पीच कहते हैं। अगर आप यहाँ पर बात करें प्राइवेट स्पीच, तो अगर आपने अभी देख लिया ना कि प्राइवेट स्पीच यहाँ पर क्या होती है, तो प्राइवेट स्पीच के बारे में तो हमने देख लिया। अगर हम यहाँ पर बात करें जो भी हमारी इनर स्पीच, ठीक है ना, इनर स्पीच जिसको हम कहते हैं, तो इनर स्पीच में क्या होता है कि जब बच्चा खुद जो भी अपने एक्शंस हैं वो अब ज़्यादा बोलता नहीं है, ठीक है ना, तो जब बच्चा बोलना बंद कर देता है तो उसी को हम क्या कहते हैं, उसी को हम इनर स्पीच कहते हैं, ठीक है ना। तो उम्मीद है आपको ये वाला जो है ये समझ आ गया होगा। तो ये हमारा एक चौथा क्वेश्चन था। अब हम चलते हैं आज के अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर, इसको भी देख लेते हैं। According to Vygotsky learning can not be separated from, तो वाइगोत्स्की अनुसार वाइगोत्स्की हैं वो क्या कहते हैं कि सीखने का पृथक नहीं किया जा सकता। आपको ये सही बताना है। It's social context, कि जो भी यहाँ पर आ, क्या किसकी बात कही जा रही है, लर्निंग की, किसको अलग नहीं किया जा सकता, किसके साथ नहीं अलग किया जा सकता, कि सोशल कंट्रैक्ट कंटेक्स्ट के साथ, कि उसके सामाजिक संदर्भ में, परसेप्शन एंड अटेंशनल प्रोसेसेस की अवबोधन अव अवधानात्मक प्रक्रियाओं से, या फिर रेनफोर्समेंट की पूर्ण बलन से, या फिर अमेजरेबल चेंज इन बिहेवियर के व्यवहार में मापने योग्य परिवर्तन से। तो उसका अगर हम बात करें सही उत्तर, तो ये जो वाइगोत्स्की हैं वो सोशल को मतलब कि सोसाइटी को ज़्यादा कहते हैं कि जो भी बच्चा लैंग्वेज है कुछ भी सीखता है वो ये सोसाइटी पर बहुत ज़्यादा जोर देते हैं। तो यहाँ पर जो हमारा सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर टू। ज़्यादा हम यहाँ पर बाकी क्वेश्चंस के डिटेल में जाएंगे नहीं, तो यहाँ पर जो ऑप्शन नंबर है फर्स्ट वो बिल्कुल ही यहाँ पर जो सही आंसर हो जाएगा। अब हम चलते हैं आज के हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पर, तो देख लेते हैं ये हमारा आज का सिक्स्थ क्वेश्चन है। Progressive education entails that the classroom is. तो आपको ये बताना है प्रगतिशील शिक्षा में अपरिहार्य है कि कक्षा, कक्ष। आपको ये बताना है कि प्रोग्रेसिव एजुकेशन में इंटेल्स that classroom कैसी होनी चाहिए, democratic and there is separate given to the children for understanding, कि लोकतांत्रिक होता है और समझने के लिए बच्चों को पर्याप्त स्थान दिया गया, दिया गया होता है, या फिर in full control of the teacher who is dictatorial, dictatorial कि शिक्षा के पूर्ण नियंत्रण में होता है। तो आपको लगता है कि शिक्षा के, शिक्षक के पूर्ण नियंत्रण में होना चाहिए जो प्रगतिशील शिक्षा है? प्रगतिशील शिक्षा के बारे में हम ऑलरेडी डिस्कस भी कर चुके हैं, जो हमारी प्रोग्रेसिव एजुकेशन है। तो जॉन ड्यूई का माना जाता है कि भाई उन, वो मेनली उन्होंने ये शुरू किया था। अब हम बात करते हैं अथॉरिटेरियन। अथॉरिटेरियन क्या है? सत्तावादी। सत्तावादी आप समझ पा रहे हैं कि नहीं समझ पा रहे हैं? तो ये सत्तावादी होता है जहाँ शिक्षक आदेश देता है। तो क्या आपको ऐसा लगता है कि प्रोग्रेसिव एजुकेशन में ऐसा होता है? या फिर fourth, free for all the teachers absent from it, कि जो भी यहाँ पर आपको मुक्त होता है जिसमें शिक्षक अनुपस्थित, अनुपस्थित होते हैं, मतलब कि अनुपस्थित होते हैं, कि टीचर्स नहीं होंगे, तो आपको ऐसा लगता है कि बिना टीचर्स के जो बच्चा है वो शिक्षा ग्रहण कर सकता है? तो जो ऑप्शन नंबर फोर है वो भी गलत हो जाएगा। यहाँ पर जो हमारा ऑप्शन नंबर फोर है, कहाँ पर गया हमारा क्वेश्चन, सॉरी यहाँ पर थोड़ा सा पता नहीं लगा। तो यहाँ पर ये क्वेश्चन भी हो गया था हमारा, सिक्स क्वेश्चन था। तो यहाँ पर अगर हम देखेंगे तो यहाँ पर जो प्रोग्रेसिव एजुकेशन में, तो यहाँ पर जो ऑप्शन नंबर फर्स्ट फोर था ये भी गलत है, ऑप्शन नंबर थ्री भी गलत है, ऑप्शन नंबर यहाँ पर टू भी गलत है। तो यहाँ पर एक में डिक्टेरियल की बात की जा रही है, दूसरे में सत्तावादी की बात कही जा रही है, और लास्ट वाले में तो कहा जा रहा है कि भाई टीचर्स होगा ही नहीं। तो ऐसी तो कोई बात नहीं होती। ऑप्शन नंबर जो टू आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है, सॉरी यहाँ पर जो ऑप्शन नंबर आपका जो फर्स्ट है वो यहाँ पर बिल्कुल ही सही आंसर है। तो आज का हमारा सही आंसर कौन सा है इसका, क्वेश्चन नंबर सिक्स का option number one is the यहाँ पर बिल्कुल ही राइट आंसर है। तो अब हम चलते हैं आज के हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पर, तो देख लेते हैं। तो ये सिक्स क्वेश्चन का कौन सा हमारा सही जवाब है? डेमोक्रेटिक होना चाहिए कि सभी बच्चों को यहाँ पर स्पेस मिले, सभी बच्चों की यहाँ पर बात सुनी जाए, ठीक है ना। तो समझ गए होंगे आप। अगर हम यहाँ पर बात करें सेवन्थ क्वेश्चन की, तो यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, which one of the following illustrate a person with linguistic intelligence, कि लिंग्विस्टिक इंटेलिजेंस की पर्सन की हमने विशेषता बतानी है। तो अक्सर आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे जो गार्डनर की थ्योरी है, ठीक है ना, तो यहाँ पर इससे क्वेश्चन बहुत बनते हैं, हम इसको भी किसी दिन डिस्कस कर लेंगे। यहाँ पर जो निम्नलिखित में से कौन सा उदाहरण है भाषिक बुद्धि वाले व्यक्ति को दर्शाता है, आपको सही उत्तर बताना है। Sensitivity to the meaning and order of the word and varied uses of languages, कि शब्दों के अर्थ और क्रम तथा भाषा के विविध प्रयोगों के प्रति संवेदना, या फिर the ability to handle long chains of reasoning, कि जो रीजनिंग के जो भी लॉन्ग चेन्स हैं उनको समझना, या तर्क के दीर्घ श्रृंखला को संभाल सकने की योग्यता, या फिर sensitivity to pitch melody and tone. तो क्या ये होगा, यानी कि स्वर, राग और सुर के प्रति संवेदनशीलता, या फिर the ability to notice and make distinction among others की भाषा, सॉरी यहाँ पर ध्यान देने वाले दूसरे में अंतर कर सकने की योग्यता। तो आपको ये बताना है। तो दोस्तों अगर हम यहाँ पर चौथे ऑप्शन की बात करें तो ये क्या बताया हुआ है कि डिस्टिंक्शन, अब आप ध्यान देना दूसरे अंतर कर सकने की योग्यता, तो ये ऑप्शन गलत हो जाएगा। भाषा के यहाँ पर तो कोई बात कही ही नहीं गई, तो ये ऑप्शन कैसे हो सकता है। अगर हम यहाँ पर ऑप्शन की बात करें थर्ड की, तो यहाँ पर कुछ म्यूजिक की बात कही जा रही है, तो म्यूजिक में लैंग्वेज का क्या काम है ना, तो अगर आप ये लिंग्विस्टिक इंटेलिजेंसी का क्वेश्चन है तो ये भी गलत हो जाएगा। अगर ऑप्शन नंबर टू की देखेंगे तो ये रीजनिंग एबिलिटी की बात कर रहा है, ये आपकी कोई जो लैंग्वेज एबिलिटी है उसकी यहाँ पर बात नहीं की। अगर आप ऑप्शन नंबर फर्स्ट को देखें तो यहाँ पर क्या बताया हुआ है कि sensitivity to the meaning and order of a word and a varied uses of language, की शब्दों में अर्थ तथा क्रम तथा भाषा के विविध प्रयोगों की प्रति संवेदनशीलता, तो ये इसकी बात कही जा रही है, ठीक है ना। तो ये जो हमारा सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर फर्स्ट, बिल्कुल ही सही हो जाएगा। अब हम चलते हैं आज के हमारे एट्थ क्वेश्चन पर, लैंग्वेज डैश थॉट प्रोसेसेस, तो आपको ये बताना है, ठीक है ना। तो जो भाषा है वो क्या है, डज नॉट इन्फ्लुएंस द, क्या हमारे विचार प्रक्रिया को प्रभावित नहीं करती है जो भाषा है, या फिर कैन नॉट डिटरमाइन द जो भी हमारा थॉट प्रोसेसेस है कि हमारा थॉट प्रोसेसेस को ये डिटरमाइन नहीं करती, या फिर टोटली गवर्नर्स की हमें हमारे विचार प्रक्रिया को पूरी तरह से नियंत्रित यही करती है सिर्फ, या फिर has an influence on our, कि भाई हमारा इसका थोड़ा बहुत जो प्रभाव होता है वो हम पर पड़ता है। तो आपको ये सही उत्तर बताना है। तो डज नॉट इन्फ्लुएंस वाला जो फर्स्ट ऑप्शन है वो तो ही हो जाएगा गलत बिल्कुल। अगर हम यहाँ पर बात करें सेकंड ऑप्शन की तो यहाँ पर यह भी गलत हो जाएगा। और यहाँ पर जो थर्ड ऑप्शन है कि क्या हम पर जो भाषा है वो पूरी तरह से गवर्न करती है, तो ये भी ऑप्शन गलत है। ऑप्शन नंबर यहाँ पर जो फोर्थ है, ठीक है ना, तो हमारा जो ऑप्शन नंबर फोर्थ है वो यहाँ पर बिल्कुल ही सही आंसर है कि जो हमारा हमारी विचार प्रक्रिया को प्रभावित करती है। चलिए चलते हैं आज के हमारे सेकंड लास्ट क्वेश्चन पर। अब हम इसको भी देख लेते हैं। A text book of class eight has following illustration woman illustrations हैं, woman as a teacher and maids while man as a doctor and pilots. तो यहाँ पर अगर आप देख पा रहे होंगे तो यहाँ पर मेरे को नहीं लगता आपको कुछ बताने की जरूरत पड़ेगी भी। क्यों? क्योंकि यहाँ पर सीधे तौर पर ही बताया जा रहा है कि जो भी यहाँ पर टीचर्स हैं और यहाँ पर उनको कुछ दर्शाया जा रहा है कि कक्षा आठवीं के एक पाठ्य पुस्तक में इस प्रकार के चित्र हैं, जैसे कि शिक्षक एवं घरेलू काम करने वालों के रूप में महिला, जबकि डॉक्टर ए पायलट के रूप में पुरुष। तो मैंने आपको ये ऑलरेडी कितनी बार बताया है कि जब भी किसी स्पेसिफिक जेंडर की बात बताई जा रही हो कि एक फिक्स्ड इमेज बता दी जाए, है ना। तो आजकल अगर आप देखेंगे तो आजकल तो चलो सिचुएशन चेंज हो रही है, बट अगर आप पहले की बात करें तो महिलाओं को ज़्यादातर घरेलू के रूप में ज़्यादातर दिखाया जाता था, है ना, कि बच्चों को पालना, इनकी देखभाल करना, घर के सारे काम संभालना, तो है ना, ये सारी बातें बताई जाती थी। तो ये क्या है, जेंडर स्टीरियोटाइपिंग है, जेंडर एम्पावरमेंट है, जेंडर रोल प्ले है, या फिर जेंडर कंसिस्टेंसी है। तो आपको ये सही उत्तर बताना है। तो दोस्तों अगर हम बात करें स्टीरियोटाइपिंग की, तो पॉलिटी में भी भले वो पैडागोजी हो, हमने ये कितनी बार डिस्कस किया हुआ है। तो स्टीरियोटाइप होता क्या है, जब भी किसी पर्सन की फिक्स्ड इमेज बना दी जाए, चाहे ऐसा नहीं है कि वो नेगेटिव या फिर पॉजिटिव होगी, ठीक है ना। तो मान लीजिए पॉजिटिव वे में तो ऐसा भी कहा जा सकता है ना कि जो महिलाएं हैं वो आ, अच्छी डॉक्टर्स हैं, ठीक है ना। अगर हम ऐसा कह रहे हैं तो हम ऐसा नहीं लगता आपको कि हाँ भी हम उनकी कुछ फिक्स इमेज बना रहे हैं। तो ऐसा ज़रूरी नहीं है कि अगर आप पुरुषों को कह दें कि पुरुष हैं वो घर का काम अच्छा करते हैं, तो ऐसा बिल्कुल नहीं है। ये पॉजिटिव भी हो सकता है, नेगेटिव भी हो सकता है। जेंडर जो स्टीरियोटाइपिंग है, मतलब ये कि फिक्स इमेज बना दी जाती है। तो ये ऑप्शन नंबर फर्स्ट है वो बिल्कुल ही इसका सही आंसर है। चलिए चलते हैं आज के हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो लिंग जो रूढ़िबद्धता है ये इसका बिल्कुल ही सही आंसर है। चलिए चलते हैं आज के हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पर, जो कि हमारा आज का लास्ट क्वेश्चन होगा। There are vast differences among the students, कि यहाँ पर स्टूडेंट्स में आपको बहुत ज़्यादा फर्क देखने को मिलता है। आप जैसे अगर आप हाथ की बात करें तो चारों जो पांचों उंगलियां हैं वो समान नहीं है ना, आप जब मुट्ठी बनाते हैं वो तभी समान होती हैं। तो इसी तरह बच्चे भी होते हैं, बच्चे भी समान नहीं होते, कोई इंटेलिजेंट होता है, कोई स्लो लर्नर होता है, बट ऐसा नहीं है। बट अगर आप उन पर ज़्यादा ध्यान देंगे तो वो भी प्रोग्रेस करने लग जाते हैं। तो यही उन्होंने पूछा हुआ है कि शिक्षार्थियों में बहुत विभिन्नताएँ होती हैं, इनमें से शिक्षार्थी किसके किनके लिए शिक्षक को संवेदनशील होने की आवश्यकता है, आपको ये बताना है। Difference based on cognitive capabilities and learning levels की संज्ञानात्मक क्षमताओं और सीखने के स्तरों पर आधारित भिन्नताएं। Differences based on diversity of languages, caste, gender, religions, community की भाषा, जाति, लिंग, धर्म, समुदाय के विविधता पर आधारित भिन्नताएं। तो आपको ये बताना है इसका सही उत्तर कौन सा है। तो इन्होंने क्वेश्चन अगर हम फिर से पढ़ें तो इन्होंने क्या लिखा हुआ है कि there are vast differences among the students की यहाँ पर आपको बहुत सारे स्टूडेंट्स में जो डिफरेंसेस है वो देखने को मिलता है। तो टीचर्स को यहाँ पर क्या करना चाहिए, तो ऑब्वियस सी बात है जो दोनों ऑप्शन लिखे हुए हैं यहाँ पर फर्स्ट ऑप्शन में लिखा क्या हुआ है कि डिफरेंस बेस्ड ऑन जो भी सेंसिटिव होना चाहिए टीचर को, ऑप्शन में लिखाई दे रहा है ना, यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे, देखिए ठीक है ना, यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, teachers need to be sensitive, कि उसको सेंसिटिव होना चाहिए डिफरेंसेस जो भी उनकी कॉग्निटिव कैपेबिलिटीज़ हैं, कैलकुलेशन की, जो भी उनका इंटेलिजेंसी है उसके प्रति उनको संवेदनशील होना चाहिए। दूसरे ऑप्शन में लिखा हुआ है कि differences based on diversity of languages, कि हमने हाँ भी हमें उनको भाषा के भी या फिर जो उनकी जाति है, जेंडर है, उन सभी को लेकर संवेदनशील यहाँ पर होना चाहिए, ठीक है ना। तो ये दोनों ऑप्शन ही सही हैं। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर आपको जो फोर है वहाँ पर आपको देख पा रहे होंगे, जो ऑप्शन नंबर वन एंड फोर है वो बिल्कुल ही यहाँ पर सही है। तो ये हमारा आज का लास्ट क्वेश्चन था। उम्मीद है आपको यहाँ पर बहुत कुछ सीखने को मिला होगा। अगर आपको ये सेशन हेल्पफुल लगा हो तो आपने इसको अपने दोस्तों के साथ तो शेयर करना ही है और आपने इस वीडियो को लाइक भी कर लेना है। और दोस्तों अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है। हम इस तरह के वीडियो बनाते रहते हैं, हम आपके यहाँ पर कह सकते हैं कि सर्विस में ऑलवेज़ अवेलेबल हैं और हम आपके यहाँ पर कमेंट हैं उसको भी हमारी टीम है आपके कमेंट्स का जवाब देने के लिए हमेशा तैयारी रहती है। तो अगर आपको कोई भी समस्या होती है तो आप हमें कमेंट करके ज़रूर से बता सकते हैं, हम, हम आपके लिए उस स्पेशल टॉपिक से वीडियो भी बना देंगे। तो उम्मीद है आपको ये सेशन बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल लगा हो। Thank you so much for watching, God bless you all.